सडकों और कॉलनियों की गलियों में दोनों और गलत तरीके से कारे पार्किंग करने वालों पर रोक लगाने के लिए केंद्रिय सडक परिवन्व राज मार्ग मंत्रा ले कानून बनाने पर विचार कर रहा है सडकों और कॉलनियों की गलियों में दोनों और गलत तरीके से कारे पार्किंग करने वालों पर रोक लगाने के लिए केंद्रिय सडक परिवन्व राज मार्ग मंत्रा ले एक कानून बनाने पर विचार कर रहा है अगर यह कानून लागू किया गया तो ऐसे लोगों की शामतानी तय है इस कानून के तहट कोई व्यक्ती गलत तरीके से सडक पर पार की गई वहान की तस्विर भेज कर विभाग को यदि सुचना देता है तो उसे तो उसे 500 रूपे का इनाम दिया जाएगा साथ ही जिसने गलत पारकिंग की है उस वहान मालिक से 1000 रूपे का जुर्माना भी वसूला जाएगा मतलब गलत पारकिंग की सुचना दो और पैसे कमाओ अगर यह कानून आ गया तो नाकपुर में तो यह अनेक लोगों का कमाई का जरिया बन जाएगा और गलत पारकिंग करने वालों की शामत आ जाएगी क्योंकि सिटी में तो हर सडक अंदूरिनी सडको और गलियों तक में लोग अपने फोर विलर ऐसी खड़ी करते हैं मानो जमीन उनकी हो पारकिंग की जगह ही नहीं बनाई अमूमन हर मद्यम वर गया परिवार में एक कार तो है लोग अपनी सुविधा के लिए फोर विलर को खरिद लिये हैं लेकिन उनके घरों में कार रखने की जगह तक नहीं है ऐसे में यह अपने घरों के सामने गली में बौंडरी वॉल से सटा कर गाड़ी रखते हैं ऐसा दोनों साइड होता है जिससे संकरी गली और संकरी हो जाती है ऐसे ही हाल बाजार शेत्रों का भी है इतवारी, गांदी बाग, गूकुल पेट आदी इलागों में भीतरी संकरी गलियों में रात के समय बाहरी रहान खड़ी नजर आती है सडकों के तहाल ही बेहाल है अधिकतर सडकों के किनारे रहान गलत तरीके से पार किये जा रहे हैं फुटपात के उपर और कार चड़ा कर रखा जाता है पेदल चलने वालो को जगन नहीं मिलती सडकों के दोनों साइड पर वाहनों की लंबी-लंबी कतारे लगी रहती है RTO का रेले से संजे मिरे BC News नाकपुर